हेलो स्टूरेंट्स हम लोग करने वाले हैं क्लास 12 फिजिक्स चैप्टर इज ऑप्टिक्स और एक नुमेरिकल हम लोग करेंगे सिंपल माइक्रोस्कोप से रिलेटेड इसका डेरिवेशन हमने पिछले सेशन में किया था सिंपल माइक्रोस्कोप कंसिस्टिंग ओफ और कन्वेक्सलेंस ओफ फॉकल लेंथ 5 सेंटिमेटर हमें मैग्निफाइंड पावर की मैक्सिमम मेग्निफाइंड पावर पता करनी है जिसमें कन्वेक्सलेंस है जिसकी फॉकल लेंथ 5 सेंटिमेटर है फॉकल लेंथ प्लस के लेंगे क्योंकि कन्वेक्सलेंस है डिस्टेंट ओफ इसेंग्विजन 25 सेंटिमेटर डी दिया हुआ हुआ है मैगनिफाइंड पावर का फॉर्मुल आपको पता है 1 प्लस डी अपॉन एप होता है वो सिंपल माइक्रो स्कॉप के लिए 1 की जगा बान रखेंगे डी की जगा पर 25 है और एप की जगा पर 5 है तो 5 और 25 जो अपा कट करेंगे तो इट विल बी 5 1 प्लस 5 इस इकवल टू 6 तो जो एम है मैगनिफाइंड पावर है वो हमारे पास कितनी आ गई है वो 6 आ गई है और यहीं हमें क्याल्कुलेट करने के लिए बोला क्या था आई होपके आपको नुमेरिकल समझ में आया होगा थैंक यू फॉर वाचिंग वीडियो